महा न्यायदी बक्ता रमान कुमार स्रेश्ट ले सरकार ले महा न्यायदी बक्ता को कारे ले र सरकारी ओकिल को कारे ले ले आवस्चेक स्रोथ साधन उपलब्दा नगराये का कारन अधिकामस सरकारी मुद्धामा हार खानु परेको बताये का छन। आईता बार प्रधानमंत्री पुस्पकमल दहालाई कारीलाई में बुलाई सरकारी मुद्धामा हार खाने क्रम ब्रोगना कारीलाई प्रेयाप्त स्रोत साधन उपलब्द गराउना महानिया दिबक्ता स्ट्रेश्टले आगरह गरेका छन। अदालत ले माग एको लिखित जवाव देने क्रम मां मंत्रालाईले मुद्धामा सफलता मिलनी उनको भनाई छा। इसको चार बनने प्रमोशन संग संबन्धित समस्या सबाई एर्दा चाहीं महिले चाहीं के महसुद गरे मने सरकार कीनो कमजोर होंचा नेपाल मां भने गो योटा कारन चाहीं यो कारेले को अबस्ता तेसको प्रतिभिम्बा हो बने महिले ठाने यो मजबुद होंदा, सरकार मजबुद होने हो, किसला है सम्बदन गरने तिरब मेरो पहल होंचा। महा न्यायदी बक्ता को कारेले अबलोकन को लागी प्रधान मंद्री पर्चंड संगा कानुन मंद्री अजे शंकर नायक पनी गएका थिये। रातुपाटी.ड़कम को रिपोर्ट